हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं आप अपने mobile phone के अंदर जीमेल एप्लीकेशन में आप किस तरह से अपना पर्सनल signature ऐड कर सकते हैं। जिस तरह से हम अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में आउटलुक एप्लीकेशन के अंदर या जीमेल एप्लीकेशन के अंदर हम signature ऐड करते हैं, किसी सामने वाले को हम ईमेल करते हैं, वहाँ से हमें पता चलता है जो भी हमने signature में ऐड कर रखा है हमारे ऑफिस के बारे में, वो डिस्क्रिप्शन होता है थोड़ा सा, ठीक है, ब्रीफ करने के लिए। तो उसी तरह से आप अपने पर्सनल जीमेल अकाउंट के अंदर अपने mobile में किस तरह से और कैसे आसानी के साथ signature को ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है और हमें भी इससे थोड़ा सा एक अच्छा लगता है, हम अच्छे और टॉपिक पे वीडियोस अपलोड करने के लिए कोशिश करते हैं। तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, क्योंकि अपना जो भी चैनल है वो बिल्कुल भी एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, mobile phone के अंदर जिस तरह से आप इस वीडियो में देख रहे हैं, हमें जीमेल एप्लीकेशन पे जाना है। ऑलरेडी वहाँ पे आपका जीमेल कॉन्फ़िगर होना चाहिए। वहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में थ्री पॉइंट्स पे जाना है, फिर इसके बाद सेटिंग ऑप्शन चूज़ करना है। यहाँ पे आपको आपके जीमेल पे टैप करना है, यानी कि आपका ईमेल जो भी है उस पर टैप करना है, ईमेल आईडी पे। ईमेल आईडी पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं mobile signature ऑप्शन लिखा हुआ है। तो signature पे जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको टाइप करना है थैंक्स एंड रिगार्ड्स, जो भी आपका नाम है, आपकी कंपनी का नाम या आपकी कंपनी के कुछ ऐसे चीज़ जो बताना चाहते हैं आप signature के थ्रू, ठीक है। तो आप यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मेरा नाम डाल देता हूँ, thanks and regards mister Chandrakant, ठीक है। और इसको हम ओके कर लेंगे। ओके करके फिर से हम इसको बैक करेंगे। सेव करने की ज़रूरत नहीं, वो आपने क्लिक कर दिया वो ऑटोमेटिक सेव हो जाता है। इसको मैं एग्जिट कर देता हूँ। फिर से मैं signature एप्लीकेशन यानी कि जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ, यहाँ पे कंपोज करता हूँ, नीचे लिखा हुआ है, आप क्लिक देख सकते हैं, ये यहाँ पे हमारा signature आ गया ऑटोमेटिक। तो आई होप गाइज मैंने जो भी इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश की है आप लोगों को समझ में आया हो। प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you so much guys.